हेलो बच्चों, आज हम आप लोगों को kriya ke bhed कितने होते हैं वो बताएँगे और इसके, इसकी paribhasha। तो चलिए जानते हैं पहले क्रिया किसे कहते हैं। तो क्रिया किसी काम के करने या होने का पता चले उसे क्रिया कहते हैं, या बोध हो उसे, किसी काम के करने या होने का बोध हो उन्हें क्रिया कहते हैं। तो जैसे हो देखिए बच्चों, खेलना, खेलना एक क्या हो गया, क्रिया हो गया। कूदना, पढ़ना, लिखना, खाना पीना एक क्रिया हो गया। तो अब जानते हैं क्रिया को इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम लोग, वर्ब बोलते हैं। तो देखिए आज इसके कितने भेद हैं, क्रिया के कितने भेद हैं या वर्ब के कितने भेद हैं। देखिए क्रिया के मुख्यतः दो भेद होते हैं। कौन कौन है? sakarmak kriya प्रथम नंबर है, द्वितीय नंबर है akarmak kriya। अब देखिए इसकी paribhasha जानते हैं। चलिए, जिस क्रिया के लिए वाक्य में कर्म हो अथवा होने की संभावना हो उसे sakarmak kriya कहते हैं। अब देखिए वाक्य है जैसे राम खाना खाता है। अब देखिए बच्चों इस वाक्य में क्या हो गया, खाना क्या हो गया, ये एक क्रिया हो गया। ये क्या खाता है क्या हो गया, कर्म हो गया। अब देखिए इस वाक्य में क्या कहा जा रहा है, इस, इस वाक्य में क्रिया का फल, क्रिया का फल किस पर पड़ रहा है, भोजन पर पड़ रहा है, जो कि प्रत्यक्ष में भोजन उपस्थित नहीं है। अब देखिए तो क्या कहा जा रहा है, जिस क्रिया के लिए वाक्य में कर्म हो अथवा होने की संभावना हो उसे sakarmak kriya कहते हैं। जैसे क्या हो गया, राम खाना खाता है, जो कि इस क्रिया का फल भोजन पर पड़ रहा है, जो कि प्रत्यक्ष में उपस्थित नहीं है भोजन। <clears throat> अब देखिए दूसरा है मेरा जी, मेरा जी घबराता है। अब देखिए ये घबराना क्या हो गया, ये क्रिया हो गया, इसीलिए ये akarmak kriya हो गया, सॉरी sakarmak kriya हो गया। अब देखिए दूसरा है, दूसरा पढ़ते हैं हम लोग akarmak kriya। अब akarmak kriya किसे कहते हैं, जिस क्रिया के लिए वाक्य में कर्म न हो अथवा होने की संभावना भी न हो उसे akarmak kriya कहते हैं। जैसे देखिए बच्चों, मोहन हंसता है, इसमें क्या हो गया, हंसना तो क्रिया हो गया, लेकिन इसमें कर्म नहीं है।
तो ये क्या हो जाता है? अकर्मक क्रिया में आ जाता है। जैसे मोहन हंसता है, क्या हो गया? अकर्मक क्रिया का उदाहरण हो गया। अब देखिए दूसरा है, मुसीबत में सभी घबराते हैं। इसमें भी घबराते हैं, क्या हो गया? घबराना, ये क्रिया ये क्रिया हो गया, लेकिन इसमें कर्म न हो अथवा होने की भी संभावना न हो, तो इसमें होने कर्म नहीं है और होने की भी संभावना नहीं है। मुसीबत में सभी घबराते हैं सिर्फ है, तो इसमें नहीं है कर्म या होने की संभावना नहीं है, तो उसे हम क्या कहेंगे? अकर्मक क्रिया कहेंगे, अकर्मक क्रिया कहेंगे। अब देखिए, अब नोट में पढ़ते हैं बच्चों। अकर्मक क्रिया में ह्रस्व ना, आना आदि प्रत्यय लगाकर सकर्मक क्रिया बनाया जाता है। ये अकर्मक क्रिया में ह्रस्व, ना, आना ये प्रत्यय जो है तीनों लगाकर सकर्मक क्रिया बनाया जाता है। जैसे देखिए बच्चों, रोना हो गया, रोना क्या है? अकर्मक क्रिया है, लेकिन अगर ना प्रत्यय लगा दिए दिए इसमें तो क्या बन गया? सकर्मक क्रिया बन गया। उसी तरह क्या है? उड़ना। अब उड़ना क्या है? अकर्मक क्रिया है, इसमें ना प्रत्यय जोड़ दिए तो क्या बन गया? ये सकर्मक क्रिया बन गया। उसी तरह देखिए दूसरा है, अकर्मक क्रिया के धातुओं को उकार, ओकार, इकार तथा एकार में बदल तथा अंत में ना प्रत्यय जोड़कर सकर्मक क्रिया बनाई जाती है। जैसे देखिए खुलना, खुलना ना प्रत्यय जोड़कर, ये जो ना प्रत्यय जोड़कर अकर्मक क्रिया को ये हम सकर्मक क्रिया में बना सकते हैं। जैसे ना प्रत्यय लगाएं, जोड़ जोड़ दिए ना प्रत्यय, तो खुलना का क्या हो गया? खोलना, सकर्मक क्रिया बन गया। Thank you बच्चों। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you बच्चों।